Hello students and welcome back to your own channel Singh creations education. आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं biotechnology and its application. इस चैप्टर के बेस्ट notes आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाले हैं। कंप्लीटली NCERT based notes हैं, तो जो बच्चे बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए 100% इफेक्टिव notes हैं। अगर आप अभी 20% या 30% तक अपनी प्रिपरेशन कर चुके हो तो उस प्रिपरेशन को आप अराउंड 90 टू 100% ले जा सकते हो इन notes के ज़रिए। आपके सीनियर्स और आपके सीनियर्स के भी सीनियर्स के हेल्प की है इन notes ने, तो आप लोग इन notes पर पूरी तरह से रिलाई कर सकते हो। जब लास्ट में हमारे पास 10 से 15 दिन बचते हैं ना, तो हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम पूरी की पूरी एनसीईआरटी उठा सकें। उस मोमेंट में आपको ये notes जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। इससे पहले के जितने भी चैप्टर्स हैं सभी की जो, अ, पीडीएफ है, सभी के जो notes हैं मैं आपको प्रोवाइड कर चुकी हूँ, वीडियो प्रोवाइड कर चुकी हूँ। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उस प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप जाकर के उसे ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, because इस चैनल पर बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड और नीट एग्जाम से रिलेटेड आपको काफ़ी सारा ऐसा कंटेंट मिलने वाला है जो आपकी प्रिपरेशन को काफ़ी ज़्यादा इन्हांस करेगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज के चैप्टर को, which is chapter number 12, biotechnology and its application. सबसे पहली चीज़, biotechnology का यूज़ करके हम क्रॉप्स को क्या करते हैं, जेनेटिकली इंजीनियर्ड क्रॉप बनाते हैं। ठीक है, हमें किसी भी क्रॉप में, समझ लो इस क्रॉप में जैसे गोल्डन राइस आपने सुना होगा, इस तरीके के हमारे कुछ अलग अलग, कोई ऐसा हमने बना लिया जिसके अंदर हमने विटामिन ए की या किसी भी विटामिन जो हमें उस प्लांट से मिल रहा है, उस क्रॉप से मिल रहा है, उसको हम जिस भी जीन से वो मिल रहा है उस जीन की कंसनट्रेशन उसमें बढ़ा देते हैं, अपने डिजायरेबल जीन उसके अंदर एंटर करा देते हैं, जिसकी मदद से क्या होता है कि हमें हमारा डिजायरेबल प्रोडक्ट मिलता है। और ऐसे क्रॉप को जिसके अंदर हमने बायोटेक का यूज़ किया है उसे हमने जेनेटिकली इंजीनियर्ड क्रॉप्स कहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद ना आए तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी बता सकते हो, because उसके वजह से इम्प्रूवमेंट होती है वीडियोस के अंदर और मुझे पता चलता है कि आपको किस तरीके से पढ़ना है। और अगर आपको चैप्टर समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग इससे पहले जो मैंने biotechnology डिटेल में आपको चैप्टर कराया है एनसीईआरटी की लाइन बाय लाइन, आप उसे जाकर के देखिए, उसके अंदर आपको कंप्लीट एनसीईआरटी समझाई है। ये जो वीडियो है इसके अंदर मैंने ये वीडियो इसलिए बनाई है ताकि मैं आप लोगों को notes प्रोवाइड कर सकूं। उसके साथ साथ ये वीडियो इसलिए है ताकि आपको इन notes से कैसे पढ़ना है, कितना पढ़ना है कि आपके क्वेश्चंस जो आने वाले हैं एग्जाम में वो आपसे हो जाएंगे, वो सब चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बता रही हूँ, तो प्लीज़ ध्यान से देखना। कल हमने जो वीडियो अपलोड की थी उसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि biotechnology आखिर होता क्या है, जीन क्लोनिंग क्या होता है, उस जीन क्लोनिंग का यूज करके जेनेटिकली इंजीनियर्ड क्रॉप्स को बनाया जाता है, जैसे कि जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स होते हैं उनके पास दे हैव मोर टॉलरेंस, उनके पास जैसे ठंड में, ड्रॉट कंडीशन में, हीट ज़्यादा हो गई, ऐसी कंडीशन में वो ख़राब नहीं होते हैं because they have desirable gene जो ऐसी कंडीशन को टॉलरेट कर सकते हैं। इंसेक्ट और पेस्ट रेजिस्टेंस होते हैं, clear. Efficient mineral usage by plant और इन्हांस्ड न्यूट्रिशनल वैल्यू, ये हमारा मेन पॉइंट है, ठीक है, कि हम लोग उसके अंदर कुछ इस तरीके से इंट्रोड्यूस करा रहे हैं नए और डिजायरेबल जीन्स को कि जो भी हमें न्यूट्रिशनल वैल्यू चाहिए उसके अकॉर्डिंग जीन का इंसर्शन हो रहा है, फिर उसकी क्लोनिंग हो रही है और वही प्रोडक्ट हमें आगे मिल रहा है, जैसे कि vitamin A rich rice. Now BT cotton हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था, बैसिलस थ्यूरिनजेनेसिस एक ऐसा बैक्टीरिया है जो प्रोड्यूस करता है कुछ ऐसे प्रोटीन जिससे कि कुछ सर्टेन इंसेक्ट्स को हम मार सकते हैं, जैसे कि लेपिडोप्टेरन, ठीक है, सीलियोप्टेरन, ठीक है, बीटल्स हो गए आपके, फ्लाइज, मॉस्किटो, इन सबको मारा जा सकता है। तो हमने क्या किया, बैसिलस थुरिंजिएंसिस को यूज़ किया, एक ऐसा प्रोटीन जो ये बना रहा था जिसके अंदर टॉक्सिक था, इनएक्टिवेटेड स्टेट में था, तो इस इनएक्टिवेटेड स्टेट को हम एक्टिवेट कैसे कर रहे थे, कैसे कोई भी इंसेक्ट वगैरह मर रहा था और उस प्लांट को क्यों नहीं, उस बैक्टीरिया को या उस पर्टिकुलर प्लांट जहाँ पर ये था उससे क्यों कुछ नहीं हो रहा था, इसलिए कुछ नहीं हो रहा था क्योंकि वो इनएक्टिवेट स्टेज में था। एक्टिवेट करने के लिए इस टॉक्सिन को एल्कलाइन पीएच मिलना चाहिए और वो एल्कलाइन पीएच इसको किसमें मिलता है, इंसेक्ट के गट में मिलता है। जैसे ही इंसेक्ट इसको खाता है उसके अंदर ये टॉक्सिन चला जाएगा और टॉक्सिन को मिल जाएगा एल्कलाइन पीएच, जिसकी वजह से टॉक्सिन जो है एक्टिवेट हो जाएगा। Now activated toxin will bind to the epithelial cell in the midgut of insect और कुछ पोर बना देगा जिसकी वजह से स्वेलिंग हो जाएगी और इवेंचुअली इंसेक्ट मर जाएगा। तो आपने देखा हमने किस तरीके से एक पर्टिकुलर जो क्राइटेरिया है उसका यूज करके अपने लिए डिजायरेबल चीज बनाई है। तो इस टॉक्सिन को, ये टॉक्सिन जो है क्राई जीन के लिए बैक्टीरिया में एनकोड करता था, तो this gene is encoded by cry IAC and cry second AB, control cotton bollworms and those encode for control corn borer. Now cry genes जो होते हैं उनको इंट्रोड्यूस किया गया कॉटन प्लांट में ताकि बीटी कॉटन बन सके, जो कि इंसेक्ट रेजिस्टेंट वैरायटी है कॉटन की, ठीक है। तो ये वाली चीज कि भाई जब हमारा ये टॉक्सिन, एक्टिवेटेड टॉक्सिन इन जीन के साथ काम कर रहा है, इनके साथ इंट्रोड्यूस हो रहा है, तो ये कॉर्न बोरर नाम की डिजीज नहीं होने दे रहा। जब इन दोनों जीन के साथ आ रहा है तो कॉटन बॉलवर्म नहीं होने दे रहा। तो क्या करा लोगों ने, साइंटिस्ट ने क्या किया, क्राई जीन को इंट्रोड्यूस करा दिया किसमें, कॉटन प्लांट में। और कॉटन प्लांट के पास तो पहले से ही बैसिलस थुरिंजिएंसिस प्रोड्यूस था, ठीक है, तो उसके साथ जाकर के जब एनकोडिंग हुई तो बीटी कॉटन बना, जिसको इंसेक्ट रेजिस्टेंट वैरायटी कहते हैं कॉटन की, यानी कि इसके ऊपर कोई भी इंसेक्ट नहीं आ सकता, क्योंकि जैसे ही कॉटन कॉटन के प्लांट के ऊपर जैसे ही कोई इंसेक्ट आएगा तो क्या हो जाएगा, उसके गट में ये टॉक्सिन चला जाएगा और ये टॉक्सिन उसको मार देगा, है ना। RNA interference, RNA interference RNA के बनने के प्रोसेस में बाधा डालना, इंटरफेयर करना, ठीक है। तो आरएनए इंटरफेरेंस में एक ऐसा आरएनए लेकर के आते हैं, एमआरएनए लेकर, एमआरएनए के साथ बाइंड कराने के लिए, जिसकी वजह से डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन जाता है। और क्या आपने कभी सुना है कि कोई भी डबल स्ट्रैंडेड आरएनए आगे चल के प्रोटीन बनाए? नहीं, आरएनए हमेशा सिंगल स्ट्रैंडेड होता है। तो अगर जैसे ही हमने इस आरएनए को, एमआरएनए को कोई कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए दे दिया, ये बन गया हमारा डबल स्ट्रैंडेड आरएनए, और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए आगे जाके प्रोटीन नहीं बन सकता, ठीक है। तो उसका ट्रांसलेशन नहीं हो पाएगा, उसका जीन एक्सप्रेशन रुक गया, इसे कहते हैं जीन साइलेंसिंग, ठीक है। और इस कॉम्प्लीमेंट्री एमआरएनए, ये कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए कहाँ से आ सकता है? इन्फेक्शन बाय आरएनए वायरस या ट्रांसपोजोन्स, ठीक है, जंपिंग जीन्स। नाउ अगला हम देखते हैं, आप इसकी स्क्रीनशॉट्स भी ले सकते हो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। अगला, biotechnology को मेडिसिन में हम कहाँ कहाँ अप्लाई कर रहे हैं। पहला रिकॉम्बिनेंट थेरेपेटिक्स में with the help of RDT recombinant DNA technology कुछ थेरेपेटिक ड्रग्स बनाए जा रहे हैं, मास प्रोडक्शन किया जा रहा है इनका, और ये जो है सेफ भी है और इनके अंदर कोई भी अनवांटेड इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स नहीं क्रिएट किया गया। हम पहले क्या होता था, इंसुलिन जो है डायबिटीज में आपने सुना होगा, इंसुलिन जो है वही कम होता है, वही प्रोड्यूस नहीं होता है। तो अब क्या है, हम इंसुलिन खुद प्रोड्यूस करवा सकते हैं। कैसे? इंसुलिन जो है सबसे ज़्यादा डिमांड में है क्योंकि नंबर ऑफ पेशेंट डायबिटीज़ के बढ़ रहे हैं। इंसुलिन को एक्सट्रैक्ट किया जाता था पहले एनिमल सोर्स से, ठीक है, जिसकी वजह से ह्यूमंस में उसकी एलर्जी हो रही थी। अब क्या किया जाता है, इंसुलिन एक ऐसा एंजाइम है, इंसुलिन के बारे में क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो इंसुलिन जो है उसकी तीन पेप्टाइड चेन होती हैं, ए, बी और सी, ठीक है। कुछ इस तरीके से इसकी चेन होती है, इस तरीके से। तो ये वाला जो पार्ट है ना, इसको कट कर दिया जाता है, सी चेन को कट कर दिया जाता है। तो प्रो एंजाइम इंसुलिन को मैच्योर, यानी कि उसकी मैच्योरेशन के लिए हमें सी पेप्टाइड को रिमूव करना पड़ेगा। तो ए और बी चेन रहती है सिर्फ, ठीक है। तो मैच्योर के पास सिर्फ ए और बी रहेगी और ये दोनों ही चेन सेपरेटली आइसोलेट की जाती है और इंट्रोड्यूस की जाती है in the plasmid of E coli, ताकि इंसुलिन की चेन्स बन सके। Now separately produced chain A and chain B were extracted and combined by creating a disulphide bond to form mature human insulin. हमने क्या किया, इंसुलिन के जीन के बीच में से सी जो चेन है उसे हटा दिया, ए और बी को सेपरेटली किसमें डाल दिया, ई कोलाई के अंदर डाल दिया, ठीक है, ई कोलाई के अंदर डाल दिया। और आगे जब इसने रेप्लिकेट किया तो इसने जीन को ही बनाया, ठीक है, ह्यूमन इंसुलिन के जीन को ही बनाया। What is gene therapy? Gene therapy एक ऐसा अटेम्प्ट है जिसमें हम जेनेटिक या कॉन्जेनाइटल डिजीज को कहीं ना कहीं ट्रीट करते हैं। इसका एम क्या है कि अगर किसी भी जीन में कोई डिफेक्ट है, ठीक है, नॉर्मल जीन जहां होना चाहिए वहां पर कोई दूसरा जीन प्रेजेंट है, तो क्या होगा, उसको कहीं ना कहीं चेंज करने के लिए, उसको नॉर्मल करने के लिए जीन थेरेपी की जाती है, ठीक है। अगर जैसे समझ लो कोई एक जीन है जो फंक्शन करना चाहिए लेकिन यहाँ से यहाँ तक वो जीन फंक्शन नहीं कर रहा है, उसका फंक्शन नहीं शो हो रहा है, ठीक है, तो the first disease to have a gene therapy is ADA, adenosine deaminase deficiency. इसमें क्या हुआ था, जीन कोडिंग जो थी एडिनोसिन डीएमाइनेज के लिए वो डिलीट हो गई थी, लीडिंग टू, अब जब एडीए ही डिलीट हो गया तो डेफिशिएंसी हो गई और इसकी वजह से कुछ इम्यून सिस्टम में प्रॉब्लम हो गई। एडीए डेफिशिएंसी अगर हो गई है तो हम उसे कैसे ट्रीट कर सकते हैं, बोन मैरो के ट्रांसप्लांटेशन से या फिर एंजाइम को ही रिप्लेस कर देंगे, एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी, उसी एंजाइम से उस पर्टिकुलर सीक्वेंस को ही रिप्लेस कर देंगे। Gene therapy for ADA deficiency, lymphocyte bone marrow transplantation वाला, ठीक है, सीडीएनए की मदद से कर सकते हैं और इन लिम्फोसाइट्स को they will be return back to the patient's body, जिसकी वजह से क्या हुआ, रिवर्स कंडीशन आ गई। सी डीएनए आपने सुना होगा, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन में यूज होता है ये, ठीक है। उसके बाद मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में biotechnology का यूज करते हैं, जैसे कि हमें कोई भी, जैसे आपने कोविड में सुना होगा आरटीपीसीआर की वजह से कितनी ज़्यादा डायग्नोसिस की गई थी, एलाइजा, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट, ऐसे रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजीज, ये सब क्या हैं, ये सब वो, आ, पर्टिकुलर डायग्नोसिस वाले, आ, पर्टिकुलर, आ, वो हैं कि हम इससे क्या कर सकते हैं, इन पर्टिकुलर टेक्निक से हम लोग, आ, कहीं ना कहीं डायग्नोसिस कर सकते हैं किसी भी डिजीज़ का, करेक्ट। पीसीआर को हम यूज़ करते हैं एचआईवी वायरस को डिटेक्ट करने के लिए एड्स के पेशेंट में। एलाइजा को हम, अ, एक एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन वाला टेस्ट है, तो इसकी प्रेजेंस में अगर एंटीजन प्रेजेंट होगा तो एंटीबॉडी बन जाएगी और जैसे ही एंटीबॉडी बनेगी उस एंटीबॉडी को डिटेक्ट कर लिया जाएगा, जिससे पता चलता है कि हाँ बॉडी के अंदर वो एंटीजन प्रेजेंट है, ठीक है। एक तरीके से हमने क्या किया, डायग्नोज किया। अगला है हमारा transgenic animals and biopiracy. Biopiracy यानी कि गलत तरीके से कैसे यूज किया जा रहा है। ट्रांसजेनिक एनिमल्स क्या है, एनिमल के पास उनका खुद का डीएनए होता है जिसको हम एक्सप्रेस कराते हैं, उस, जिसको एक एक्स्ट्रा जीन के साथ हम एक्सप्रेस कराते हैं, जिसे हम कहते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल। आज तक transgenic rat, rabbit, pig, sheep, cows, इन सब के अंदर हमने ट्रांसजेनिक तरीके से इन्हें कहीं ना कहीं एक्सप्रेस कराया है। रीज़न क्या है ट्रांसजेनिक को शो करने का, ताकि हमें नॉर्मल फिजियोलॉजी पता चल सके किसी भी पर्टिकुलर एनिमल की। हम उस डिजीज़, अगर जो भी डिजीज़ हो रही है, कैंसर हो गया, ठीक है, सिस्टिक फिब्रोसिस, ये सारे जो ह्यूमन डिजीज़ हो रही हैं, इनका पता करने के लिए तो वो किस पर की जाएंगी भाई, हर एक चीज़ का मॉडल क्या है, रैट, रैबिट, इनके ऊपर एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं। बायोलॉजिकल प्रोडक्ट बनाने के लिए कई ऐसी डिजीज़ हैं जिनके अंदर कुछ ऐसे प्रोडक्ट चाहिए होते हैं जो कि बहुत एक्सपेंसिव है बनने के लिए, तो ट्रांसजेनिक एनिमल के जरिए हम उन जीन को बनवाते हैं जो उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए कोड करेगा। Example human protein alpha one antitrypsin, जिसको हम एम्फीसेमा को ट्रीट करने के लिए यूज़ करते हैं, तो उसको हम आइसोलेट कैसे करते हैं, इसी पर्टिकुलर मेथड से करते हैं। क्लियर।
रोजी काउ के बारे में सबने सुना है, सबसे पहली ट्रांसजेनिक थी जिसको प्रोड्यूस किया गया था, जिसने प्रोड्यूस किया था ह्यूमन प्रोटीन एनरिच्ड मिल्क, ये याद रखना मेन पॉइंट है यहाँ पर। वैक्सीन सेफ्टी टेस्ट के लिए भी हम एनिमल्स का यूज़ करते हैं। इन्हीं ट्रांसजेनिक एनिमल्स पर वैक्सीन सेफ है, सीधा ऐसा नहीं होता कि वैक्सीन बन गई और ह्यूमंस को लगा दी गई, ऐसा नहीं होता। सबसे पहले अलग अलग ट्रायल्स होते हैं, एनिमल्स पे ट्राई किया जाता है पहले उन्हें, उसके बाद एक आधा कुछ नंबर ऑफ पॉपुलेशन पर यूज़ किया जाता है, उसके बाद मार्केट में उसे ह्यूमंस पर टेस्ट किया जाता है, ठीक है। और केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग, क्या केमिकल सेफ है या नहीं है, कोई भी केमिकल मार्केट में आप तक आने से पहले इन्हीं ट्रांसजेनिक एनिमल्स पर यूज़ किया जाता है। Ethical issues associated with transgenic animal, Indian government ने एक पर्टिकुलर कमेटी बनाई है, GEAC, इसका फुल फॉर्म याद रखेंगे आप, which makes the decision regarding validity of GM research and its use for public utility, यानी कि जो ये डिसीजन पास करती है कि क्या वो जो पर्टिकुलर रिसर्च हो रही है, ठीक है, ट्रांसजेनिक एनिमल्स की, वो कैसी है, ठीक है, जेनेटिक इंजीनियरिंग जो रिसर्च है यहाँ पर वो कितनी ऑथेंटिक है, वैलिड कितनी है और उसका क्या पब्लिक के लिए फ़ायदा है, ठीक है, बेनिफिट क्या है। मॉडिफिकेशन की वजह से it may result in the loss of biological significance, यानी कि उस एनिमल का जैसे मॉडिफाई कर रहे हैं ना, तो उस एनिमल का पर्टिकुलर उसका जो रेगुलेशन है उसके बियॉन्ड भी ये सिग्निफिकेंस आ सकता है। इस तरीके से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि सबसे बड़ी चीज़ क्या हुई है, एथिकल इश्यूज क्या आए थे, एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताते हैं। बासमती की नई वैरायटी क्लेम कर ली थी अमेरिकन कंपनी ने पेटेंट। हम हमेशा कहते हैं कि कोई भी नई चीज़ अगर आपने आइडेंटिफाई की है जो कि आ, पूरी जो जनता है, पूरा का पूरा जो पॉपुलेशन है उसके बीच जाने वाली है, मार्केट में जाने वाली है, तो उसका पेटेंट लेना बहुत ज़रूरी है। तो इंडिया ने ये चीज़ नहीं की थी, ठीक है। इंडिया ने एक जगह गलती क्या कर दी थी कि एक बासमती जो चावल आप सभी खाते हैं, ठीक है, उस बासमती राइस का एक नया वैरायटी खोजा गया था जिसको अमेरिका कंपनी ने पेटेंट उसका ले लिया, और पेटेंट लेने के बाद उन्होंने क्या कहा, ये तो हमारे यहाँ का है, जबकि ये जो नई वैरायटी थी उसको एक्चुअली इंडियन फार्मर्स ने इंडियन बासमती राइस को सेमी ड्वार्फ वैरायटी के साथ क्रॉसिंग ओवर करा के इस वैरायटी को बनाया था, ठीक है। तो असलियत में किसकी हुई, इंडिया की हुई, लेकिन किसने पेटेंट ले लिया, अमेरिका ने। अब इंडिया इसमें कुछ नहीं कर सकता, ठीक है, क्योंकि उन्होंने पहले नहीं ली थी। इसी तरीके से नीम और टर्मरिक जो कि इंडिया में एजेस से आ रहे हैं, उसको भी पेटेंट राइट्स जो हैं also the matters of dispute for patent right, उसको भी कईयों ने यहाँ पर क्लेम किया है। तो ये एथिकल इश्यूज यहाँ पर आ जाते हैं। बायोपायरेसी क्या है, बायो रिसोर्सेज को, यानी कि आपने देखा होगा ना, कहा जाता है चाइना ने बायोलॉजिकल वेपन बनाया जिसकी वजह से पूरे के पूरे वर्ल्ड को सफ, सर, सफ़र करना पड़ा है ना। तो वैसे ही है बायो रिसोर्सेज को या पर्टिकुलर कुछ एम एन सीज वगैरह जो हैं यूज़ करती हैं without proper authorization from countries and people concern without compensatory payment. Industry में यहाँ पर जो लोग इकोनॉमिकली रिच होते हैं वो पुअर लोगों को बायोडाइवर्सिटी का अपोजिट काम कराते हैं, यानी कि डेवलपिंग नेशन में उनसे काफ़ी बुरी तरीके से काम लिया जाता है। इसीलिए जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं they exploit traditional knowledge and resources of poor countries for commercialisation. ठीक है, this is the matter of injustice. ये एक तरीके से आप पढ़ लोगे, जस्ट इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं बनता, लेकिन केस स्टडी में यहाँ पर क्वेश्चन बन सकता है। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। डिटेल में नहीं समझाया है और एक ओवरव्यू दिया है कि क्वेश्चन कहाँ से बनते हैं और कहाँ से कैसे आपको याद करना है, तो आप लोग उसे ध्यान में रखिए। अगर डिटेल में पढ़ना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको मेरे biotechnology जो यूनिट है उसकी NCERT line by line मैंने एक्सप्लेन की है, उन वीडियोज़ का लिंक आपको दे दूंगी जहाँ से कि आप ये कंप्लीट चैप्टर अच्छे से पढ़ सकते हो। अगर आपको याद नहीं हो रहा है तो आप वहाँ से अच्छे से इसे समझ सकते हो। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ, नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए have a good day, bye bye. अगली वीडियो के साथ आप लोगों को इसी चैनल पर मिलते हैं। Bye bye.